दोस्तों, आज हम आपको batane bale hain कि हम sodium vapour lamp को pole par chad ke kaise maintenance karte hain. तो देखिए, ये जो पोल है, यहाँ पर हमारी एक ढाई सौ वाट की sodium vapour lamp लगी हुई है और वो ख़राब हो गई है, जल नहीं रही है, तो हमें इसको मेंटेनेंस करना है। तो देखिए, इस प्रकार से हम उस पर pole पर खड़े होते हैं और चढ़ना होता है। तो हम जो सीढ़ी है सबसे pole के लास्ट में है और जो सीढ़ी है उसके सबसे टॉप पर हमने पैर को रखा हुआ है और अपने आप को बेल्ट से बांध के रखा है। और अब हम इसको मेंटेनेंस करेंगे। ये जो sodium vapour lamp है, ये ढाई सौ वाट की sodium vapour lamp है। देखिए, यहाँ पर sodium vapour lamp है और उसके बाद चौक है, उसका ब्लास्ट है और उसके बाद एक इग्निटर लगा हुआ है। तो इनमें से कोई इक्विपमेंट ख़राब हो जाता है जिसके कारण जो लाइट है वो जलती नहीं है, तो हमें वही देखना होता है। तो देखिए, हम जो pole है उसके सबसे टॉप पर खड़े हुए हैं और जो देखिए वो सीढ़ी है उसके सबसे टॉप पर हमने पैर को रखा हुआ है और इसीलिए हम सेफ्टी शूज़ पहनते हैं। हमें किसी भी परेशानी का सामना करना पड़ता है, कैसे भी चढ़ना पड़ता है, इसीलिए हम सेफ्टी शूज़ हमेशा पहन के रखते हैं। तो देखिए, इस लाइट को है वो मेंटेनेंस करना है और हम करेंगे। तो दोस्तों, अभी हम वीडियो नहीं बना पाएंगे इसका कैसे मेंटेनेंस कर रहे हैं, कैसे चेक कर रहे हैं। तो इसके लिए हमने एक वीडियो पहले बनाया रखा है जिसमें हमने आपको बताया है कि sodium vapour lamp को कैसे मेंटेनेंस किया जाता है। तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में देख दे देंगे, आप वहां से उसको देख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमें हर pole पर चढ़ना पड़ता है जहां पर भी हमारी जो लाइट है वो लगी होती है और इसी प्रकार से हम इसको मेंटेनेंस करते हैं। दोस्तों, इसी प्रकार की और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर करें, जिससे हम आगे भी आपको इस प्रकार की वीडियो लाते रहें। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए।